Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, मैं Physical Education की Chepter Wise Important MCQs का प्रैक्टिस करा रही हूँ, जिसमें से यह सीरीज चल रहा है आपका Sports Medicine यानी खेल चिकित्सा, जिसके अंतर्गत आपका इंजरी यानी चोटें, Physiotherapy यानी शारीरिक चिकित्सा, Doping, मसाज, ये सब आते हैं। इन सभी से रिलेटेड इंपॉर्टेंट MCQs दिया जा रहा है। एंड दोस्तों, यदि आप Physical Education के किसी भी कंपटीशन की तैयारी सिलेबस के अकॉर्डिंग कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है, वो भी बिल्कुल फ्री में। एंड दोस्तों, 100 से ज़्यादा वीडियोज प्रीवियस ईयर MCQs question पर हैं और डेली बेसिस पे प्रैक्टिस भी कराए जा रहे हैं। तो दोस्तों बने रहिए मेरे चैनल पे बेहतरीन तैयारी के लिए। तो चलिए चलते हैं दोस्तों आज के बेहतरीन क्वेश्चनों की तरफ। तो फर्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि खेलों में मोच आने का कारण है। ऑप्शन है हड्डी का टूटना, छिल जाना, ए एंड बी दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों खेलों में इनमें आपका ऑप्शन सही है, इनमें से कोई नहीं। क्यों सही है दोस्तों? क्योंकि मोच जो है हमारे लिगामेंट यानी जोड़ों की चोट है, ठीक है, जिसके इंग्लिश में स्प्रेन कहते हैं। स्प्रेन और स्ट्रेन दोनों के बारे में मैंने डिटेल में बताया है दोस्तों चोट वाले वीडियो में। स्प्रेन यानी मोच जो हमारे लिगामेंट के अधिकतम खिंच जाने या टूट जाने को से आती है, और जो स्ट्रेन होता है जिसे खिंचाव बोलते हैं, वह हमारे मांसपेशी या टेंडन में अधिकतर खिंच जाने के कारण होती है। ये ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खेल संबंधी चोटों का पुनर्वास किया जाता है। इसमें ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है, करेक्टिव व्यायामों द्वारा यानी करेक्टिव एक्सरसाइज द्वारा। जैसे कि दोस्तों पुनर्वास यानी कि चोट लगने के बाद पुनः हम पहले स्थिति में आना, इसी को पुनर्वास बोलते हैं। तो पुनर्वास के लिए दोस्तों तीन विधियां हैं मुख्य रूप से। एक है करेक्टिव एक्सरसाइज यानी कि करेक्टिव व्यायाम द्वारा, दूसरा है मनोवैज्ञानिक प्रशिक्षण के द्वारा यानी किसी को आप उत्साह बढ़ा के, एंड तीसरा है चिकित्सा विधि। इन तीन विधियों में से कोई एक दिया रहेगा दोस्तों तो वही सही रहेगा। इसमें आपका करेक्टिव व्यायाम दिया है तो यहाँ पे करेक्टिव व्यायाम द्वारा सही है। नेक्स्ट है, जल के माध्यम से किया गया उपचार जाना जाता है। तो दोस्तों जल के माध्यम से किया गया उपचार हाइड्रोथेरेपी के नाम से जाना जाता है। हाइड्रोथेरेपी के अंतर्गत यानी जल चिकित्सा के अंतर्गत कौन कौन से जल उपचार आते हैं? आपका व्हर्लपूल बाथ, जकूजिया बाथ, कंट्रास्ट बाथ, जितने भी बाथ हैं दोस्तों, इमरेशन बाथ, इन सब के बारे में मैं डिटेल में बता चुकी हूँ। हाइड्रोथेरेपी वाले वीडियोज को जाकर के आप देख सकते हैं।
नेक्स्ट है दोस्तों, खेलों में लगने वाली चोटें, उनका उपचार एवं संस्थापन का अध्ययन किया जाता है। तो किसमें किया जाता है दोस्तों? इन सभी का अध्ययन किया जाता है खेल चिकित्सा विज्ञान में। किसमें किया जाता है? खेल चिकित्सा विज्ञान में। नेक्स्ट है, शरीर में मोटापे का मापन किया जाता है। तो इसका मापन दोस्तों वसा यानी मोटापे का मापन किया जाता है स्किन फोल्ड कैलिपर द्वारा, स्किन फोल्ड मीटर द्वारा, ठीक है। नेक्स्ट है दोस्तों, चोटों के तुरंत उपचार वाले चार कदम वाली प्रक्रिया को कहते हैं। तो दोस्तों तो तुरंत चोट लगा, उसके बाद प्राथमिक उपचार में आप क्या करेंगे? तो प्राथमिक उपचार में आपको आर आई सी ई प्रक्रिया चार कदम वाला अपनाया जाता है सबसे पहले आर आई सी ई, जिसको दोस्तों अब शुरुआत में पी और लास्ट में एस जोड़ दिया गया है, P R I C E S अब कर दिया गया है, पहले आर आई सी ई था। तो इसमें आर आई सी में आपका आर का मतलब है रेस्ट एंड आई का मतलब है आइस यानी बर्फ का मसाज करना, एंड सी का मतलब है कंप्रेजन यानी कि चोट वाले भाग को हृदय की तरफ वाले भाग की तरफ दबाना, जिससे उसका रक्त संचार रुक सके और दर्द और सूजन कम हो सके, और उसमें टॉनिक बैंडेज का भी प्रयोग करते हैं। एंड ई का मतलब होता है इलेवेशन यानी कि चोटिल भाग को हृदय के ऊंचाई से ऊपर उठाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि खेल संबंधी चोटों का किसके द्वारा दर्द को कम किया जा सकता है? तो दोस्तों इसको मसाज द्वारा दर्द को कम किया जा सकता है। नेक्स्ट है, किन खेलों में खिलाड़ी को गुम चोट लगने का अंदेशा रहता है? ठीक है, गुम चोट का मतलब दोस्तों जिसमें त्वचा कटती फटती नहीं है, वो काला पड़ जाता है, नीला पड़ जाता है, ठीक है, जोरदार प्रहार से। तो गुम चोट लगने का अंदेशा किसमें होता है? मुक्केबाजी, कुश्ती, कबड्डी, इन सभी में। तो दोस्तों इन सभी में लगने का अंदेशा लगता है। नेक्स्ट है, निम्न में कौन सी चोट लिगामेंट की चोट है? तो आप पहचान गए होंगे दोस्तों, बहुत बार मैं इसको बता चुकी हूँ। तो लिगामेंट की चोट है स्प्रेन यानी जिसे मोच कहते हैं, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट है दोस्तों, खिलाड़ी के गंभीर चोट के उपरांत खेल मैदान पर पुनः क्षमताओं के साथ वापसी को क्या कहा जाता है दोस्तों? उसी को कहा जाता है पुनर्वास। ठीक है, चोट लगने के उपरांत मैदान पर पुनः क्षमताओं के साथ वापसी को हम कहते हैं पुनर्वास, यानी कि पुनःवास, यानी पुनः अपनी क्षमताओं को पाना। नेक्स्ट है, साधारणतया खिलाड़ी को मोच कहाँ आती है? तो दोस्तों मोच अक्सर लिगामेंट के खींचने से होता है, टूटने से होता है, तो अक्सर ये जोड़ों पर होता है, जैसे घुटने, टखने आदि पर। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, ए एंड बी। नेक्स्ट है, खिलाड़ी की एक से अधिक स्थान पर हड्डी टूटने को कहा जाता है। तो दोस्तों इसको मल्टीपल फ्रैक्चर बोला जाता है।
नेक्स्ट है, खिलाड़ी की गुम चोट लगने पर किस प्रकार का उपचार करना चाहिए? यानी कि दोस्तों आपको गुम चोट लगा है, यानी काला पड़ गया है, नीला पड़ गया है और उठ गया है लेकिन कटा नहीं है, रक्त नहीं बाहर निकला है, तो इसे गुम चोट के लिए प्राथमिक उपचार करना चाहिए। आपका बर्फ तथा ठंडे पानी की सिकाई करना चाहिए, ठीक है, बर्फ तथा ठंडे पानी की सिकाई करना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि खिलाड़ी के गंभीर चोट लगने की स्थिति में पुनर्वास हेतु आवश्यक है, तो इसके लिए क्या आवश्यक है पुनर्वास हेतु दोस्तों? तो इसके लिए आवश्यक है कायिक चिकित्सा यानी कि Physiotherapy, ठीक है। नेक्स्ट है दोस्तों, कायिक मतलब शारीरिक होता है, तो कायिक चिकित्सा यानी Physiotherapy यानी शारीरिक चिकित्सा। नेक्स्ट है, उपचारकीय रूपात्मकता खिलाड़ी के लिए सहायक है, यानी जो हमारा उपचारकीय रूपात्मकता है, जो उपचारकीय उपाय है, वो खिलाड़ी के लिए क्या सहायक है? ऑप्शन है चोटिल अंगों की कार्यक्षमता को पुनः सक्षम करने में, एकदम अंगों की पीड़ा कम करने में, दोनों सही है दोस्तों, यहाँ पे ए एंड बी दोनों होगा, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है, व्यक्ति के शरीर में प्राकृतिक सुरक्षा का कार्य करता है, तो दोस्तों व्यक्ति के शरीर में प्राकृतिक सुरक्षा का कार्य करता है, कौन करता है दोस्तों प्राकृतिक सुरक्षा का कार्य? तो प्राकृतिक सुरक्षा का कार्य करता है विटामिन सी, ठीक है। नेक्स्ट है, खिलाड़ी को खेलते समय लगने वाली त्वचा की चोटें हैं रगड़, छिलना, मोच। तो दोस्तों यहाँ पे क्या बोला है, त्वचा की चोटें, त्वचा की चोटें, जबकि मोच यहाँ पे लिगामेंट की चोटें हैं, त्वचा की चोट नहीं है, आपको ये ध्यान में रखना है। जो रगड़ है और छिलना, ये दोनों आपका है त्वचा की चोटें। ये ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है, ए एंड बी। नेक्स्ट है दोस्तों, Doping परीक्षण किया जाता है किसके द्वारा दोस्तों? यह यूरिन यानी मूत्र का नमूना इसमें लिया जाता है। नेक्स्ट है, खिलाड़ी किन कारणों से अक्षम हो सकता है? तो दोस्तों उसको किस कोई बीमारी है या अपंगता है तो वह अक्षम हो सकता है, ठीक है। नेक्स्ट है, उपचारीय रूपात्मकता की विधियां हैं। तो दोस्तों जो फिजिकल Physiotherapy होता है, शारीरिक चिकित्सा, उसमें आपका उपचार की रूपात्मकता की विधियां हैं विकिरण चिकित्सा, मालिश, हाइड्रोथेरेपी, ये सभी विधियां हैं। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। नेक्स्ट है दोस्तों, एक पाउंड मांसपेशियों के लिए प्रोटीन की आवश्यकता बताइए। तो एक पाउंड मांसपेशियों के लिए करीबन आपका 100 ग्राम प्रोटीन की आवश्यकता होती है।
नेक्स्ट है, चोट लगने की अधिक संभावना वाले खेल हैं। तो मोटरसाइकिल दौड़, तलवारबाजी, बॉक्सिंग। दोस्तों इन तीनों में चोट लगने की ज्यादातर ज्यादा संभावना होता है। नेक्स्ट है, विश्व के खेल चिकित्सा संगठन को जाना जाता है। तो विश्व के खेल चिकित्सा संगठन को एफ I am S के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट है दोस्तों, खिलाड़ी के नाक से रक्त बहने की अवस्था में क्या करना चाहिए? तो यहाँ पे ऑप्शन दिया है खड़े रहना चाहिए कि बैठना चाहिए कि लेटना चाहिए कि उपरोक्त सभी। तो दोस्तों यहाँ पे ज्यादातर लेटना चाहिए। क्या करना चाहिए? लेटना चाहिए, जिससे आपका रक्त वापस उधर चला जाए। नेक्स्ट है, गंभीर चोट लगने का खिलाड़ी पर क्या प्रभाव होता है? तो दोस्तों कोई भी गंभीर चोट आपको लग जाएगा तो आपकी इच्छा शक्ति में कमी हो जाएगी, आत्मविश्वास में कमी हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे option number C, A and B दोनों है। नेक्स्ट है, खिलाड़ी को घुटने में चोट किस खेल में लगती है? तो घुटने में अक्सर चोट दोस्तों फुटबॉल खेल में लगती है। किसमें लगती है? फुटबॉल खेल में लगती है। नेक्स्ट है, मानसिक दबाव की दशा खिलाड़ी के लिए क्या है? अहितकर होगी। मानसिक दबाव कभी भी अहितकर होगी किसी भी चीज के लिए, खिलाड़ी ही नहीं हर चीज में मानसिक दबाव की दशा अहितकर होगी। नेक्स्ट है दोस्तों, प्राथमिक उपचार बॉक्स रखा जाता है खेल मैदानों में, जिम्नेजियम हॉल में, औद्योगिक संस्थानों में। तो दोस्तों कहीं भी चोट लग सकता है, इसलिए हर एक जगह प्राथमिक उपचार बॉक्स रखना चाहिए। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट है, फर्स्ट एड शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किस देश में किया गया? तो दोस्तों सर्वप्रथम इंग्लैंड देश में किया गया फर्स्ट एड शब्द का प्रयोग। नेक्स्ट है, फर्स्ट एड शब्द का प्रयोग किस वर्ष में किया गया? तो दोस्तों ये अठारह सौ उन्यासी में फर्स्ट एड शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किया गया, वो भी इंग्लैंड में, और इंग्लैंड के सेंट जॉन एम्बुलेंस एसोसिएशन के द्वारा। नेक्स्ट है, प्राथमिक उपचार के उद्देश्य हैं। तो क्या उद्देश्य है? जीवन को बचाना, स्वास्थ्य लाभ में सहायता, हालत बिगड़ने से बचाना, ये सभी। तो ये सभी सही होगा। नेक्स्ट है दोस्तों, एड्स, एड्स इंगित, एड्स किसको इंगित करता है? तो दोस्तों कई बार ये क्वेश्चन रिपीट हो चुका है, आप सबको पता है। इसका फुल फॉर्म होता है एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम, ठीक है। नेक्स्ट है दोस्तों, खिलाड़ियों की मांसपेशियों के दुख ठुकने तथा फूलने के कारण है। मांसपेशियों के दुखने और फूलने का क्या कारण है? ऑप्शन है तंतुओं का टूटना, मांसपेशियों को लैक्टिक एसिड का इकट्ठा हो जाना, मांसपेशियों में पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन की कमी होना। तो दोस्तों ये सभी बातें राइट हैं, इन सभी का कमी होता है तो हमारा मांसपेशी दुखने लगता है, फूलने लगता है। उपरोक्त सभी यहाँ पे सही होगा।
नेक्स्ट है चोट पुनर्वास के लक्ष्य हैं। चोट पुनर्वास यानी चोट लगने के बाद पुनः अपनी स्थिति में, पहले वाली स्थिति में वापस आना। तो इसका क्या अर्थ है दोस्तों? चोटग्रस्त भाग का पूर्ण रूप से उपचार एंड चोटग्रस्त खिलाड़ी की पूर्ण क्षमताओं के साथ वापसी, ये भी सही है। एंड चोट के कारण मांसपेशियों में आई कमजोरी को पुनः ताकत या शक्तिशाली बनाना, ये भी सही है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चोट का अर्थ है किसी अंग का कट जाना, किसी अंग का छिल जाना, किसी अंग का फट जाना। तो दोस्तों ये सभी चोट का अर्थ है। नेक्स्ट है, मोच आने के सामान्य लक्षण हैं। तो दोस्तों मोच आने के समान लक्षण कौन है? प्रभावित अंग में सूजन आ जाना, ठीक है, जहाँ पे आपको मोच है यानी स्प्रेन हो गया है वहां सूजन आ सकता है। प्रभावित अंग में असहनीय पीड़ा होना, ठीक है, असहनीय पीड़ा और सूजन। तो ये आपका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, ए एंड बी। नेक्स्ट है, चोट से बचने के उपाय क्या है दोस्तों? अच्छे खेल उपकरणों का प्रयोग, एकदम राइट। खेल से पहले वार्म अप, ये तो ये एकदम राइट है, सबसे ज्यादा जरूरी है। आपको खेल से पहले वार्म अप कर लेना चाहिए, जिससे आपके शरीर में लचीलापन आ जाता है, जिससे आपको चोट कम लगती है। एंड शारीरिक दक्षता का होना, यानी कि आप रोज एक्सरसाइज कर रहे हैं, फिजिकल प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो आपका शारीरिक फिटनेस यानी शारीरिक दक्षता हो जो वो है वो अच्छा होना चाहिए। तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट है दोस्तों, स्ट्रेन का अर्थ है। दोस्तों स्ट्रेन जो होता है वह मांसपेशियों और टेंडन के अधिकतम खिंच जाने से होता है। तो स्ट्रेन का अर्थ होता है खिंचाव, ठीक है। नेक्स्ट दोस्तों, कॉन्ट्यूजन का अर्थ है। तो दोस्तों ये कॉन्ट्यूजन जो होता है वो भीतरी घाव होता है, बाहर कटता फटता नहीं है। भीतरी चोट, भीतरी घाव और नीला पड़ना, ये तीनों अर्थ इसका होता है, यानी ऑप्शन नंबर डी है उपरोक्त सभी। नेक्स्ट है, खेल क्षमता को विकसित करने हेतु ड्रग्स सेवन का प्रयोग सर्वप्रथम किस वर्ष व स्थान में पाया गया? जैसा कि दोस्तों आप सभी जानते हैं कि Doping का पहला जो केस है वो पाया गया 1960 रोम ओलंपिक में। वो भी किसको, कौन पाया गया था? डेनमार्क का रोड साइकिलिस्ट था जिसका नाम न्यूड एनमार्क जॉनसन था, जो स्वर्ण पदक प्राप्त करने के बाद मृत पाया गया था। और वह रोनिकल और एम्फेटामाइन दवा ले रखा था, उत्तेजक ले रखा था, जो अधिक ले लिया था, जो सहनशीलता को बढ़ाती है। नेक्स्ट दोस्तों, चार कदम वाले आर आई सी ई नामक उपचार का प्रयोग किस प्रकार के चोटों में किया जाता है? स्प्रेन, स्ट्रेन, कॉन्ट्यूजन। तो दोस्तों इन सभी चोटों के लिए आपका प्राथमिक उपचार के रूप में आर आई सी ई यानी चार कदम वाले उपचार का प्रयोग किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है, उपरोक्त सभी में। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में और सारे प्रश्न होंगे। तो दोस्तों I hope कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, आपके लिए हेल्पफुल होगा। दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी किया कीजिए और डेली बेसिस पे बने भी रहिए और अपने सेल्फ स्टडी पर भी विशेष ध्यान दीजिए दोस्तों। एंड दोस्तों फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।